हेलो दोस्तों, मैं Indresh अपने YouTube channel Indresh GS classes में आप सभी का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों आज हम लोग क्या देखेंगे, Hindi का practice set. Hindi की बहुत सारी Classes हम लोगों की हो चुकी हैं, तो आप लोग जितनी भी Classes करनी है, लगभग तेईसवीं क्लास हम लोग की ये चलने जा रही है, ठीक है, तेईसवीं क्लास है, ठीक। तो आप लोग जितना हो सके वीडियो को शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करिए। आप लोग जो लोग सीटेट के आप लोग मिला ही लिए होंगे मेरे ख्याल से, I hope जिनका हो गया है उनके लिए all the best. Super TET के लिए वे तैयार रहें, जो है बहुत जल्द वैकेंसी आएगी। जुलाई तो मान के चलिए जुलाई या फिर अगस्त तक हम लोगों का जो सुपर टेट की वैकेंसी देखने को आप लोगों को मिलेगी जो है, ठीक। तो अगर आप गलती से आप लोगों का जहाँ नहीं हुआ है सी टेट में जिन लोगों का, वो लोग अभी से लग जाएँ, यूपी टेट आएगा, जितना जल्दी होगा उतना जल्दी बहुत बेटर है। यूपी टेट में अब लास्ट चांस है सुपर टेट में बैठने का, ठीक, इसके बाद मौका नहीं मिलेगा, ठीक। तो आप लोग जितना हो सके उतना सपोर्ट करिए और अपना प्यार दीजिए, ठीक है। चलिए आइए स्टार्ट करते हैं आज का पहला क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर एक क्या कह रहा है, देखिए क्वेश्चन नंबर एक कह रहा है कि प्रकाश प्रकाशन वर्ष की दृष्टि से डॉक्टर हरिवंश राय बच्चन की रचनाओं का सही क्रम कौन सा है। प्रकाशन वर्ष के तो सबसे पहले किसका हुआ था, तो सबसे पहले हुआ था मधु कलश का, ठीक है, किसका, मधु मधु सॉरी मधुशाला का, मधुशाला का आप यहीं याद भी कर लेंगे। उसके बाद कौन हुआ था, मधुबाला का, ठीक है, मधुबाला का। उसके बाद मधु कलश, मधु कलश, ठीक, मधु कलश। फिर निशा निमंत्रण सबसे बाद, निशा निशा निमंत्रण सबसे बाद, ठीक है, निमंत्रण। तो इस तरह से सारी रचनाएं किसकी हैं, हरिवंश राय बच्चन जी की। किसकी हैं, हरिवंश राय बच्चन की। तो बी पार्ट हमारा इसका क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। इनका जन्म कहाँ हुआ था, तो इलाहाबाद में हुआ था, ठीक है, इलाहाबाद में इनका क्या हुआ था, जन्म हुआ था। जहाँ से मैं क्लास ले रहा हूँ वहीं इनका क्या हुआ था, जन्म हुआ था, ठीक। चलिए आगे चलते हैं, नेक्स्ट अगली अगला अगला क्वेश्चन आप बताएं, क्वेश्चन नंबर थर्टी टू बताइए। थर्टी टू क्या कर रहा है, Hindi साहित्य सम्मेलन, जो हमारे Hindi साहित्य सम्मेलन हुए थे उनके बारे में बता दिया। फिर काशरी नागरी प्रचारी सभा की स्थापना, फिर क्या करना, राष्ट्रभाषा प्रचार समिति वर्धा, ये सभी कब हुए थे, इनको क्या करना, मैच करना। तो बताइए कब हुए थे, तो कब हुआ था, तो ये जो हमारा पहला Hindi साहित्य सम्मेलन उन्नीस सौ दस में, ठीक है, Hindi साहित्य सम्मेलन उन्नीस सौ दस में, ठीक। काशी नागरी प्रचारी सभा की स्थापना जो है अट्ठारह सौ तिरानवे में, और राष्ट्रीय प्रचार समिति की स्थापना अट्ठारह सौ उन्नीस सौ अट्ठारह में। तो इस तरह से क्या आ जाएगा हमारा राइट आंसर, सी, सी के बाद ए, ठीक है, एक मिनट चेंज कर लूँ इसको, सी ए बी, देखिए सी ए बी किस, तो हमारा डी, ठीक। I hope, मैं आशा करता हूँ कि सारी चीज़ें आपके समझ में आ रही होंगी। तुलसीदास रचनाकार हैं, तुलसीदास द्वारा रचित कौन है बताइए, कौन सी रचना है, केशवदास। तुलसीदास रचनाकार हैं, मतलब तुलसीदास क्या एक बुक पुस्तक है, उसके रचनाकार कौन है, महादेवी वर्मा, सूर्यकांत त्रिपाठी निराल, डॉक्टर रामविलास या केशवदास, बताइए कौन है।
बताइए थर्टी थ्री का, तो थर्टी थ्री का राइट आंसर आ जाएगा सी, सूर्यकांत त्रिपाठी, त्रिपाठी निराला जी जो तुलसीदास के रचनाकार हैं। नेक्स्ट बताएंगे आप थर्टी फोर, अन्य, अन्या से अनन्या आत्मकथा किसकी है? अन्या से अनन्या आत्मकथा किसकी है? मनु भंडारी की है, सुषम बेदी जी की है, प्रभा खेतान की है, उषा प्रियंवदा की है। तो इसमें अच्छे जो है रचनाएं भी अच्छी खासी पूछी जाती हैं, तीन से चार रचना क्या की जाती हैं पूछी जाती है। तो प्रभा खेतान की है, किसकी है? प्रभा खेतान की। तो रचनाओं की भी क्लास यहाँ आपको चलाई जाएगी, लेकिन जब मैं थियरी पढ़ाता हूँ तो आप लोग सपोर्ट ही नहीं करते हैं, ठीक है। तो मैं जानता हूँ कि कब आप लोग सपोर्ट करेंगे, कब, जब, जब तक आप लोगों को जो नोटिफिकेशन नहीं देखने को मिलेगा तब तक आप लोग सपोर्ट नहीं करेंगे, ठीक है। तो यही गलती होती है, फिर आप लोग कहते हैं कि सर सिलेक्शन नहीं हुआ, एक नंबर से रुक गया, दो नंबर से रुक गया। यही त्रुटियां आप लोग अपने अंदर देखते हैं, ठीक है। इनको दूर करिए भाई, एक दो दिन में कोई चीज़ सफलता हासिल करना आसान नहीं है, ठीक है। आपको संघर्ष करना पड़ेगा, बिना संघर्ष के कोई चीज़ पॉसिबल नहीं है। तो चलिए बताइए, प्रभु जी, प्रभु जी तुम चंदन हम पानी किसका वाक्य है? बताइए। प्रभु जी तुम, इसमें देखिए कैसे कैसे क्वेश्चन पूछे गए हैं, इतना आसान भी Hindi नहीं है जितना आप लोग सोच रहे हैं, ठीक है। सोचिए, कबीर जी की, दादू की, नानक की है या रैदास की? जो लोग, जो लोग जिनका उनतीस आता है, अट्ठाईस आता है, तीस आता है, वो लोग बहुत संघर्ष करते हैं। आप लोग समझा करिए उस बात को, ऐसे नहीं आ जाते हैं उनतीस तीस, रात दिन एक करते हैं वो लोग जो है, ठीक। ऐसे क्वेश्चन को तैयार करने के लिए आपको समय तो देना ही पड़ेगा, वैसे थोड़ी तैयार हो जाएगा बिना पढ़े। थर्टी फाइव का राइट आंसर क्या आ जाएगा? डी है, रैदास की। ये किसके वाक्य हैं? ये रैदास जी के हैं, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स बताएंगे आप, बताइए क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स क्या कह रहा है। जो लोग चैनल पे पहली बार विजिट करें तो प्लीज़ आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए। इसी तरह के आपको लोगों को वीडियो पर डे मिलती रहेगी, सुबह नौ बजे, फिर चार बजे, फिर आपको रात नौ बजे, तीन वीडियो। हाँ, अगर आप लोग ज़्यादा प्रेशर करेंगे तो आपको एक दिन में चार से पाँच वीडियो भी प्रोवाइड की जाएगी, लेकिन आप लोग सपोर्ट करेंगे फिर तो, नहीं करेंगे तो फिर क्या मतलब है, ठीक। तीन वीडियो मैं पर डे डालूंगा, आप लोग सपोर्ट करिए या ना करिए, ठीक। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तद्भव है? बताइए। थर्टी सिक्स का, थर्टी सिक्स का राइट आंसर क्या आ जाएगा? इनमें से कौन सा तद्भव है? तद्भव हमारा क्या होता है? खेत। खेत का इसका जो तत्सम क्या होता है? क्षेत्र होता है। क्या होता है? इसका जो तत्सम हो जाता है वो क्या होता है? क्षेत्र होता है, ठीक। त्रिकुटी, प्रभु और नाथ, ये सब हमारे किसके हैं? ये सब हमारे क्या है? तत्सम है। ये सभी हमारे क्या है? तत्सम है, ठीक, तत्सम, ठीक। इस संस्कृत का ज्यों का त्यों Hindi में यूज किया जाता है उसे तत्सम कहते हैं, और थोड़ा सा उसका बिगड़ा हुआ रूप जो हम उसे क्या कहते हैं? तद्भव कहते हैं, ठीक। नेक्स्ट बता दीजिए, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द देशज है? मतलब देशज का मतलब अपने भारत का, अपने ही देश का है, उसे बोलते हैं देशम। धड़ाम, औरत, लाश या पतलून। तो कौन सा कुछ वर्ड हैं जिनको हमको याद करना पड़ता है, ठीक है। जैसे हमारा लोटा हो गया, लोटा भी हमारा क्या है? देशज है, लोटा हो गया, ठीक है। और कौन सा है? थर्टी सेवन में कौन सा राइट आंसर हो गया है? तो ए पार्ट हमारा धड़ाम शब्द क्या है? धड़ाम जो हमारा क्या है? देशज है, ठीक। तो ए पार्ट क्या होगा? राइट। नेक्स्ट बताइए थर्टी एट, छछुंदर के सिर पर चमेली का तेल का अर्थ क्या होता है? बताइए। अयोग्य व्यक्ति को अच्छी चीज़ देना, यही हमें लगता है सही हो गया, आगे पढ़ने की ज़रूरत ही नहीं। क्या छछूंदर मतलब अयोग्य व्यक्ति को अच्छी चीज़ देना हमारा क्या हो जाएगा, राइट। तो ये पार्ट हमारा क्या जाएगा, थर्टी एट का राइट आंसर हो जाएगा, ठीक। नेक्स्ट चलते हैं, ज़्यादा डिटेल से आज मैंने नहीं बताने की कोशिश की है, फिर भी अच्छे क्वेश्चन है, अच्छे लेवल के क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए बताइए थर्टी नाइन, ऋग्वेद में कौन सा संधि विच्छेद, तो क्या हो जाएगा इसका, ऋग, ऋग प्लस वेद मिलके क्या होता है, ऋग्वेद। ये जो क होता है अपने तीसरे अक्षर में क्या होता है, कन्वर्ट हो जाता है, वो भी हाफ में, ठीक। तो इसका क्या हो जाता है, ऋग्वेद हो जाता है। ऋग्वेद कौन सी संधि है, यह संधि हमारी कौन सी है, व्यंजन संधि है। कौन सी संधि है, व्यंजन संधि। कितनी प्रकार की होती है, तो तीन प्रकार की हमारी क्या होती है, संधि होती है। संधि के कितने प्रकार होते हैं, तीन प्रकार होते हैं, ठीक। एक तो व्यंजन हो गई, एक कौन सी हो गई, स्वर हो गई, और एक कौन सी हो गई, विसर्ग हो गई, ठीक। कौन सी, विसर्ग हो गई। तीन तरह की हमारी संधियां हैं, ठीक। इसके फिर इसके कितने होते हैं, पांच प्रकार होते हैं, ठीक। आप लोग जानते ही हैं कौन कौन से, यण है, और कौन सी वृद्धि है, वृद्धि है, ठीक है, गुण है, यण गुण वृद्धि और आयादि, आयादि, आयादि एक कौन सी है, यण गुरुद और एक दीर्घ संधि होती है, ठीक है, दीर्घ संधि। पांच प्रकार की स्वर संधियां होती है। इस तरह से इसका राइट आंसर क्या आ जाएगा, थर्टी नाइन का, तो बी पार्ट हमारा क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा, ठीक। चलिए आगे चलते हैं। देखिए समय समास से हमेशा मैंने इतना इतना बार बता दिया, समास जितनी बार क्वेश्चन में आता है उतनी बार मैं डिटेल से बताता हूँ समास के बारे में, ठीक है। समास के कितने भेद होते हैं, तो छः भेद होते हैं, यहाँ चार लिखे ही हैं, कर्मधारय, द्वंद्व, तत्पुरुष और द्विगु। बचा कौन सा, बहुव्रीहि, बहुव्रीहि, ठीक है, बहुव्रीहि। बहुत कम समय में कराता हूँ ताकि आपका बाकी समय बचे, तो आप थियरी को क्या करिए, तो चार तो यहाँ लिख दिया गया है, ठीक है, तत्पुरुष, द्वंद्व, कर्मधारय और कौन सा यहाँ, अव्ययी भाव, ठीक है, अब अब व्ययी, अव्ययी भाव समास, ठीक। तो छः हो गए, ठीक है, छः, ठीक। तो इसमें क्या, आप बीती, अपने आप पर बीती, मतलब स्वयं पर बीती को क्या कहते हैं, जिसमें क्या आता है, जिसमें विभक्ति आती है वहाँ हमेशा कौन सा होता है, तत्पुरुष होता है। तत्पुरुष के छह भेद होते हैं, ठीक है, छह भेद होते हैं, ये भी याद रखिएगा, ठीक। चलिए नेक्स्ट चलते हैं, क्वेश्चन नंबर कौन सा, क्वेश्चन नंबर आपके पास इकतालीस है। क्वेश्चन नंबर इकतालीस बताइए, क्वेश्चन नंबर इकतालीस क्या कह रहा है कि घोंसले में चिड़िया है, घोंसले में चिड़िया है, तो है किस में आता है, सॉरी में किस में आता है, में और पै पर किस में आता है, में पै पर जो आता है वह अधिकरण में आता है, ठीक है, किस में आता है, अधिकरण में। तो ये इसका राइट आंसर क्या आ जाएगा, इसका भी डी आ जाएगा, ठीक, क्या आ जाएगा, डी आ जाएगा, ठीक। संबंध का क्या आता है, संबंध का काकी के नानी ने, आपादान में से अलग होने में क्या होता है, से अलग, जैसे पेड़ से पत्ते क्या करते हैं, गिरते हैं, से अलग होने में, ठीक है। संप्रदान के लिए, के लिए दान, दान देने में, के लिए या दान देने में, ठीक है, के लिए या दान देने में। तो इस तरह से हमारा डी पार्ट क्या हो जाएगा, राइट। आ गया गद्यांश, गद्यांश से कितने, बयालीस एवं तिरालीस के उत्तर दीजिए, मतलब बयालीसवां और तिरालीसवां दो ही क्वेश्चन है, इन्हें पहले गद्यांश को पढ़िए। गांधी जी, गांधीवादी, गांधीवाद में राजनीति और आध्यात्मिक तत्वों का समन्वय मिलता है, यही इस वाद की विशेषता है। आज संसार आज संसार में जितने जितने वादे प्रचलित हैं, वाद प्रचलित हैं, वह प्रायः राजनीतिक क्षेत्र में सीमित हो चुके हैं। आत्मा से उनका संबंध विच्छेद होकर के केवल बाह्य संसार तथा तक उनका जो प्रसार रह गया है। मन की निर्मलता और ईश्वर निष्ठा से आत्म को शुद्ध करना गांधीवाद की प्रथम आवश्यकता है। ठीक है, ऐसा करने से निस्वार्थ बुद्धि का विकास होता है और मनुष्य सच्चे अर्थ अर्थों से जनसेवा के लिए तत्पर हो जाता है। गांधीवाद में संप्रदाय संप्राय सांप्रदायिकता के लिए जो है कोई स्थान नहीं है। इसी समस्या को हल करने के लिए गांधी जी गांधी जी ने अपने जीवन का क्या कर दिया, बलिदान कर दिया। तो इस उपयुक्त जो है उपर्युक्त गद्यांश के आधार पर बताइए कि संसार के सारे वाद किससे किससे सम, सामित हैं, किससे सीमित हैं, सॉरी क्या है, सीमित हैं। तो राजनीतिक क्षेत्र तक, सांप्रदायिकता तक, या फिर आत्मा तक, या फिर धर्म तक। तो इसका राइट आंसर आ जाएगा 42 का किस तक, राजनीतिक क्षेत्र तक है। ठीक है, तो ये हमारा क्या आ जाएगा, ए पार्ट इसका क्या होगा, राइट हो जाएगा। ठीक है, ए पार्ट हमारा क्या होगा, राइट होगा। नेक्स्ट बताइए क्वेश्चन नंबर 43, क्वेश्चन नंबर 43 क्या है, उपर्युक्त गद्यांश में गांधीवाद का आधार किसे बताया गया है? राजनीति और अध्यात्म आध्यात्मिक तत्व को, जनसेवा और अध्यात्म को, ईश्वर निष्ठा और मन निर्मलता को, राजनीतिक अध्यात्म और सांप्रदायिकता को। तो किसको बताया गया, राजनीतिक और अध्यात्म को बताया गया है। तो ए पार्ट इसका राइट। अब गद्यांश इसको कर ले जाएंगे, मुझको पता है आप लोग उसको करना भी नहीं चाहते हैं कि हाँ हम लोग बस जो क्वेश्चन क्वेश्चन है वही कराएं। जो कनुप्रिया के रचनाकार कौन है, कनुप्रिया के रचनाकार हैं। सोचिए रचना से कम से कम तीन चार क्वेश्चन इसी वाले गद्यांश में, ये सभी पी वाई क्यू क्वेश्चन है, हल्के में नहीं लेना है इनको, जो सभी सब क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो धर्मवीर भारती जी की है, किसकी है, धर्मवीर भारती जी की है। नेक्स्ट बताएंगे फोर्टी फाइव, प्लुत स्वर कौन सा है, तो प्लुत स्वर बताइए, ओम, ओम या ओम, तो कौन सा प्लुत स्वर है बताइए फोर्टी फाइव। तो फोर्टी फाइव का राइट आंसर आ जाएगा जो बी पार्ट। ऐसे ही जो होते हैं वो प्लुत स्वर कहलाते हैं। ठीक, नेक्स्ट बता दीजिए फोर्टी सिक्स, प्रयोजन का समानार्थी शब्द नहीं है। जो प्रयोजन होता है उसका समानार्थी शब्द नहीं है। हेतु, उद्देश्य, लक्ष्य, नियोजन नहीं होता है। क्या होता है, नियोजन। तो इसका सही क्या आ जाएगा, सी पार्ट, लक्ष्य, हेतु, उद्देश्य, ये सभी हमारे क्या प्रयोजन के क्या है, समानार्थी हैं। ठीक, I hope, मैं आशा करता हूँ सारी चीज़ें आपको समझ में आई होंगी। चलिए नेक्स्ट बताइए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन, क्या बताएंगे, फोर्टी सेवन। ठीक है, फोर्टी सेवन बताइए, फोर्टी सेवन क्या कर रहा है, रिजु, रिजु का विलोम क्या होता है, वक्र होता है। ठीक, ये तो आपको पता ही होगा, रिजु का क्या होता है, वक्र होता है। आसानी से इसका सरल का क्या होता है, कठिन होता है। ठीक है, सरल का, सीधा का क्या होता है, टेढ़ा होता है, टेढ़ा होता है। ठीक, ये सब सारी चीज़ें आपको क्या होनी चाहिए, याद होनी चाहिए। चलिए फोर्टी एट बताइए, निम्नलिखित विकल्पों में से किस विकल्प में विशेषण का निर्देश अशुद्ध है बताइए। ढाई, अपूर्णांक बोधक, क्या होता है, अपूर्णांक, जिसका कोई पूर्णांक ना हो। दूसरा मतलब, दूसरा मतलब क्रमवाचक, वह नौकर, वह नौकर कोई विशेषण नहीं। छब्बीस, छब्बीस क्या पूर्णांक बोधक, बताइए कौन सा राइट हो जाएगा। फोर्टी एट का मतलब क्या है, कौन निर्देश अशुद्ध है फोर्टी एट का, तो कौन सा है, सी है, वह नौकर, यह हमारा कोई विशेषण नहीं है। ठीक, चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 49 कह रहा आप भला तो जग भला वाक्य में सर्वनाम किस भेद में। आप, आपका मतलब क्या होता है, आप भला तो क्या कहलाता है, आप जिसमें आता है वो कौन सा होता है, कौन सा सर्वनाम होता है, तो निजवाचक सर्वनाम होता है। तो उनचास का राइट आंसर ए पार्ट हो जाएगा। सर्वनाम के कितने भेद होते हैं, छः भेद होते हैं। ठीक है, निजवाचक, प्रश्नवाचक, निश्चय, अनिश्चय और संबंधवाचक, निश्चय, अनिश्चय, संबंधवाचक और पुरुषवाचक होता है। ठीक, टोटल छः होते हैं। ठीक, चार यहाँ दिया गया, मैं लिख दे रहा हूँ, एक क्या, एक पुरुषवाचक हो गया, दो लिख दे रहा हूँ पुरुषवाचक और एक अनिश्चयवाचक, जिसमें कोई चीज़ निश्चित नहीं होती, अनिश्चित, अनिश्चय, एक मिनट, ठीक है, अनिश्चयवाचक, अनिश्चयवाचक, ठीक, अनिश्चयवाचक और पुरुषवाचक, ठीक, दो ए, तो इस तरह से हमारा क्या आ जाएगा, राइट आंसर ए पार्ट हो जाएगा। ठीक, नेक्स्ट बताइए फिफ्टी, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द जो पुल्लिंग, पुल्लिंग और स्त्रीलिंग पहचानने के लिए अच्छा और अच्छी लगा करके आप क्या कर सकते हैं, चेक कर सकते हैं, या पूरा वाक्य बना लिया करिए, अच्छा या अच्छी या अच्छा या मेरा या मेरी, ठीक है, मेरा या मेरी लगा के। ठीक, तो चील, अच्छी चील, ठीक है, अच्छा चील तो होगा नहीं, कढ़ी, अच्छी कढ़ी, अच्छी कढ़ी, कढ़ी, आगे बताइए, तो ये दो ही ऑप्शन में बता दीजिए कौन सा राइट हो जाएगा। ठीक है, बताइए फिफ्टी का, फिफ्टी का राइट आंसर क्या आ जाएगा, जल्दी बताइए आप लोग, फिफ्टी का राइट आंसर क्या आ जाएगा, मैं देख रहा हूँ कौन कौन बता रहा है फिफ्टी, तो यहाँ ऑप्शन नहीं दिया गया। ठीक है, तो आई होप, मैं आशा करता हूँ कि ये दोनों हमारे क्या, अच्छा चील होता, अच्छी कढ़ी, अच्छी, अच्छा कढ़ी होता, अच्छी कढ़ी नहीं होता, दोनों क्या है हमारे पुल्लिंग है। ठीक है, पुल्लिंग है, ठीक, दोनों क्या है, पुल्लिंग है, ठीक, सॉरी दोनों पुल्लिंग नहीं, दोनों स्त्रीलिंग। अच्छी चील होती है, अच्छी कढ़ी होती है, ठीक, अच्छी, अच्छी चील होती है और अच्छी कढ़ी होती है, अच्छा कढ़ी नहीं होता, अच्छी कढ़ी होती है। ठीक, तो इस तरह से दोनों क्या हमारे स्त्रीलिंग है, हमें पुल्लिंग ढूंढना था। ठीक, नेक्स्ट चलते हैं अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन आप बताइए, क्वेश्चन बताइए, ये क्या दिया, गद्यांश को पढ़ के हमें क्या देना, उत्तर देना है। ठीक है, पढ़िए गद्यांश को पढ़िए और, और उत्तर दीजिए। ठीक है, चलिए क्या रहा, वरदंत की पंक्ति कुंदकली अधराधर पल्लव लोचन की, चुपला चमके घन बीच जगह छवि मोतिन माला अमोलन की, घुघरारी लटय लटके मुख ऊपर कुंडल लाल कपोलन की, न्यौछावर प्राण करें तुलसी बलि जाऊ ललाइन बोलन की। तो गद्यांश में कौन सा रस पूछा है, तो बताइए कौन सा रस है इसमें, कौन सा 51 का, तो 51 का राइट आंसर क्या आ जाएगा, बी पार्ट। इसमें क्या वात्सल्य रस है। देखिए बच्चे की बात की, अपने प्राणों का क्या न्यौछावर करने की बात कर रही, बलि जाऊं ललाइन बोलन की, मतलब बच्चे के साथ हमेशा का वात्सल्य का रस होता है। तो रस कितने हैं? नौ प्रकार के रस होते हैं, ये तो आपको पता है। भरत मुनि के अनुसार आठ प्रकार के रस होते हैं, ठीक। चलिए आगे चलते हैं, नेक्स्ट फिफ्टी टू बता दीजिए, उपरोक्त पद किस कवि का है, या जो उपरोक्त पद है वह किस कवि के द्वारा दिया गया है? तो फिफ्टी टू का राइट आंसर तुलसीदास द्वारा। किसके द्वारा? तुलसीदास द्वारा। चलिए आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर फिफ्टी थ्री, फिफ्टी थ्री बताइए क्या कर रहा है कि उच्चारण की दृष्टि से कौन सा कौन सा विकल्प शुद्ध है? बताइए। उच्चारण की सा क्या होता है? मूर्धन्य होता है, छोटा सा दंत होता है, षटकोण वाला सा तालव्य होता है, चा क्या होता है? कंठ होता है। बताइए कौन सा राइट है, शुद्ध पूछा है। तो तिरपन का राइट आंसर क्या आ जाएगा? बी, स जो होता है, जो छोटा वाला सा होता है वो दंत होता है। नेक्स्ट फिफ्टी फोर, निम्नलिखित में से कौन सा कथन अशुद्ध है? बताइए कौन सा कथन जो क्या है अशुद्ध है फिफ्टी फोर का, जल्दी बताइए फिफ्टी फोर का राइट आंसर क्या आ जाएगा? तो फिफ्टी फोर का राइट आंसर आ जाएगा ए, दो महाप्राण व्यंजनों का उच्चारण एक साथ हो सकता है, ठीक है, दो महाप्राण व्यंजनों का उच्चारण एक साथ हो सकता है। आगे बताइए फिफ्टी फिफ्टी फाइव, फिफ्टी फाइव बताइए, मेरे मेरे लड़के ने मेरी आज्ञा का पालन नहीं किया, वाक्य में लड़के के विषय में विकल्प अशुद्ध है। मेरे लड़के ने, पुल्लिंग कर्ता बहुवचन एक वचन, बताइए मेरा लड़का होगा, मेरे लड़के होगा कि मेरा लड़का होगा? बताइए मेरे लड़के ने मेरी आज्ञा का पालन नहीं किया, तो 55 का राइट आंसर आ जाएगा सी, बहुवचन, ठीक है, बहुवचन, ठीक। नेक्स्ट बताइए, राम आम खाता है में वाक्य कौन सा रूप है? राम आम खाता है, राम किसको खाता है? आम खाता है। राम क्या खाता है? आम खाता है। तो राइट आंसर क्या आ जाएगा? कर्मवाच्य है, भाववाच्य है, कृतवाच्य। तो वाच्यों की संख्या कितनी होती है? तीन होती है, कर कर्मवाच्य, भाववाच्य और कर्तव्य कृत्यवाच्य, ठीक है, कृत्यवाच्य, ठीक। तो राइट आंसर क्या आ जाएगा फिफ्टी सिक्स का बताइए, तो डी पार्ट हो जाएगा। तो क्या हो जाएगा, क्योंकि इसमें किसकी प्रधानता है? कर्ता की प्रधानता है। रहीमन पानी राखिए, बिन पानी सब सून, मोती गए न उबरे, मोती गए न उबरे, मोती मानस चून। तो इसका कौन सा अलंकार है बताइए? दोहे में कौन सा उपमा है? उपमा तो है नहीं, जहाँ उपमा की जाती है वहाँ उपमा होता है। रूपक, उत्प्रेक्षा भी जनहु मनहु जहाँ आता है वहाँ होता है। रूपक है, रूपक है या श्लेष है? तो श्लेष रूपक भी नहीं, कौन सा है? श्लेष है, ठीक है। तो डी पार्ट इसका क्या आ जाएगा? राइट आ जाएगा, ठीक है, क्या आ जाएगा? श्लेष आ जाएगा। फिफ्टी सेवन का राइट आंसर श्लेष आ जाएगा, ठीक। एक ही वर्ड के कई कई अर्थ होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट बताइए क्वेश्चन नंबर fifty eight, question number fifty eight बता दीजिए। चलिए बता दीजिए क्वेश्चन नंबर फिफ्टी एट, फिफ्टी नाइन और सिक्सटी सब बता दीजिए। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द शुद्ध है? अंगना, आंख, चांद या अंक? बताइए कौन सा इसमें शुद्ध लिखा गया है? फिफ्टी एट का तो शुद्ध लिखा गया अंगना, अंगना ऐसे लिखा जाता है, ठीक है, राइट आंसर ए। निम्न में से किस शब्द की वर्तनी सही है? फिफ्टी नाइन का बताइए कौन से, बताइए किसकी जो है जो वर्तनी है वह शुद्ध लिखी गई है, तो वो हमारी लिखी गई किसकी? सन ठीक, तो डी पार्ट इसका राइट हो जाएगा। आप बताएंगे लास्ट, जो उपचारात्मक शिक्षण की सफलता निर्भर करती है, किस पर निर्भर करती है? भाषिक, भाषिक नियमों पर, समय एवं अवधि, समस्या के कारणों की पहचान पर या उपचारात्मक शिक्षण पर। तो कौन सा इसका राइट है? समस्या के कारणों की पहचान पर। उपचारात्मक, पहले हम समस्या, उपचारात्मक में क्या करते हैं, समस्या का, समस्या के कारणों की सही पहचान पर डिपेंड करती है, ठीक है, निर्भर करती है, ठीक। तो I hope, मैं आशा करता हूँ इस थर्टी क्वेश्चन में आपको इंटरेस्ट भी आया होगा और मैंने अपनी हंड्रेड परसेंट कोशिश की है समझाने के लिए जो है, ठीक। अगर आप लोग इसी तरह से चैनल पे जुड़े रहे Indresh GS Classes पे, तो आप लोगों को जो यूपी टेट है बिंदास 130 140 प्लस लाने के लिए कोई नहीं रोक पाएगा, ठीक है, 140 प्लस, ठीक, क्योंकि जो हमारा सीटेट है बच्चे लाए हुए हैं 125 प्लस और 130 प्लस, ऐसे ऐसे बच्चे हैं जो मुझसे पढ़े और अच्छे नंबर आए सिर्फ पी वाई क्यू से, ठीक, पी वाई क्यू से, ठीक। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।